अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आप लोगों के साथ चिकन Mayo Samosa बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही लजीज बनते हैं ये समोसे, तो आपने इसे ज़रूर ट्राई करना है। इंशाल्लाह आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। एक कढ़ाई में मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबलस्पून ऑयल गरम कर लिया है। फिर इसमें ऐड कर लेंगे एक बड़ी प्याज बारीक सी चॉप करके, और इसे बस हल्का सा सॉफ्ट होने तक फ्राई करना है हमें, ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं करेंगे। तो देखिए बस इसी तरह का हमें प्याज चाहिए। अब इसमें ऐड कर लेंगे चिकन। तो 300 ग्राम बोनलेस चिकन लेकर मैंने इसका देखिए इस तरह से मोटा मोटा कीमा बना लिया था चॉपर में घुमाकर। अब चिकन का कलर चेंज होने तक हमें इसे फ्राई कर लेना है ऑयल के साथ। तो यहाँ देखिए हमारी चिकन का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें ऐड कर लेंगे एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। आधा टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक टीस्पून chilli flakes और एक टीस्पून garam masala. दो हरी मिर्ची ऐड की है मैंने इसे इसमें बारीक कट करके। आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्ची को कम या ज़्यादा कर सकते हो। अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे सारे मसालों को चिकन के साथ। फिर पानी ऐड कर लेंगे बस तीन से चार टेबलस्पून जितना, जिससे कि सारे मसाले अच्छी तरह से हमारी चिकन में मिक्स हो जाएंगे और चिकन भी गल जाएगा। तो देखिए अच्छी तरह से मिक्स करके फिर हमें इसे कवर करके कुक करना है बिल्कुल लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट के लिए, जब तक सारा पानी ड्राई नहीं हो जाता चिकन का। तो यहाँ देखिए अच्छी तरह से सारे मसाले मिक्स हो गए चिकन में और पानी भी हमारा लगभग ड्राई हो चुका है। बस एक बार अच्छे से चला लेंगे और फिर इसमें ऐड कर लेंगे sweet corn. Half cup boil करके कॉर्न ऐड किया है मैंने यहाँ पर, और फिर से इसे मिक्स कर लेंगे। एक मिनट के लिए अच्छी तरह से इसे मीडियम फ्लेम पर चला लेंगे। कॉर्न का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इस समोसे में। फिर भी अगर आप चाहो तो कॉर्न के बदले कोई भी वेजीज ऐड कर सकते हो अपने पसंद की। अब इसमें ऐड कर लेंगे एक कप हरा प्याज बारीक कट किया हुआ, और मीडियम टू हाई फ्लेम पर बस एक मिनट के लिए हमें इसे चला लेना है। सारा पानी चिकन का और वेजीज का अच्छी तरह से सूख जाए जब तक कि हम इसे फ्राई कर लेंगे। अब गैस की फ्लेम को ऑफ करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो यहाँ देखिए हमारा चिकन का कीमा जो था वो अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। अब इसमें mayonnaise ऐड करेंगे। तो पाँच से छः बड़े चम्मच मैंने mayonnaise ऐड किया है और बहुत ही अच्छी तरह से हमें सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है।
ज़रूरत पड़े तो और भी mayonnaise आप ऐड कर सकते हो, एक से दो चम्मच। यहाँ देखिए बिल्कुल बराबर क्वांटिटी मैंने ऐड की थी। तो हमारा Chicken Mayo Samosa की जो फीलिंग है वो बनकर तैयार है। अब समोसा बना लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर स्वीट्स की रेडीमेड शीट्स का यूज़ किया है। अब एक कॉर्नर को इस तरह से फोल्ड करके हमें एक कोन बना लेना है और फिर इसमें अपनी जो चिकन की फीलिंग है, स्टफिंग है, वो ऐड कर लेंगे। तो एक से डेढ़ चम्मच स्टफिंग ऐड करेंगे इसमें और फिर से इसे इस तरह से देखिए फोल्ड करते जाएंगे। बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये समोसे, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो देखिए फोल्ड करने के बाद जो लास्ट का हिस्सा बचेगा उस पर हमें मैदा और पानी की स्लरी बनाकर इस तरह से देखिए पेस्ट बनाकर लगा लेना है। थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा हमें पेस्ट बनाना है मैदा और पानी मिलाकर, और इस तरह से इसे लगाकर लास्ट का हिस्सा भी देखिए इस तरह से स्टिक कर देना है। और हमारा चिकन समोसा यहाँ पर देखिए रेडी है। इसी तरह से सारे बना लेंगे। अब फ्राई करने के लिए हमें oil को गरम करना है। oil को मीडियम हॉट ही गरम करेंगे हम। उसके बाद इसमें एक एक करके समोसे अपने डालकर फ्राई कर लेंगे। oil ज़्यादा गर्म रहे तो फिर समोसा जो है बहुत ही जल्दी से डार्क कलर हो जाएगा और फिर उतना टेस्ट नहीं आता है। तो मीडियम फ्लेम पर और मीडियम गरम तेल में ही हमें इसे फ्राई करना है। देखिए अच्छी तरह से गोल्डन और क्रिस्पी होने तक हमें इसे अलट पलट कर फ्राई कर लेना है। तो यहाँ देखिए हमारे समोसे बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। सारे समोसे ऐसे ही फ्राई कर लेंगे। रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.